आपिनेता इर्फान खान के फिल्म करीब करीब सिंगल इस शुकरवार सिल्मा गरों में रिलीज हो गई है तर्शुकों के सामने हमेशा कुछ नया लेकर आने वाले इर्फान एक बार फिर बहुत ही शांदर फिल्म लेकर आए हैं जिसे हर तरफ से तारीफ मिल रही है फिल्म में मलयानाम अभिनेतरी पारवती मुख के केदार में नजर आ रही है आपको बता दे कि इन्होंने इस फिल्म के जरिये बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुवात की है जहां इस फिल्म को क्रिटिक्स और सिलेबिटीस से काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला है वहीं अब देखते हैं कि फिल्म देखने के बाद मुंबई के ओडियन्स का क्या कहना है कैसे हम लोग, we still keep it in our heart, जो दिल में अभी तक रखते है उसके बार में भी है यह मुवी में और इस इस अनमेजिंग मुवी जो कि अनमेजिटेहां बाद मुवी झाला क्यों कि आइए नवी एक यहां से काली से सथी कि अस्तुरी से बहुत ही ऐखी ती रोमैंस था, कोमे़िती था, ड्रामा था, जो हर एक मुवी पैकेज उता है, वो कुरी मुवी था तोने की यसा लगा था कि दोनों आक्टिंग ही नहीं कर रहें, रियल में दोनों कॉपल से लग रहा था, इतनी अच्छी अच्छी थी दोनों की कर रिक पर रिस सिंगल तो बहुत अच्छी मुवी, मुझे तो काफी इंटरस्टिंग लगे, इसे इंफान फान से था तो वो काफी अच्छी लगे मुझे आई अप दिखते हैं कि इन सभी ने फिल्म को कितने स्टार दी है तो कुल मिलाकर लोग रॉमांटिक कमेड़ी फिल्म का अनन्द ले रहे हैं और सभी से फिल्म को काफी अच्छी प्रतिक्रिया मिल रही है आने स्टी बूट